इस वक्त की बड़ी खबर, priyanka gandhi का यूपी दौरे का दूसरा दिन, Lakhimpur खीरी पहुंची प्रियंकी priyanka gandhi Vadra. मिशन दो हज़ार बाईस में जुटी priyanka gandhi. तो priyanka gandhi Vadra Lakhimpur खीरी पहुंच गई हैं। तो priyanka gandhi Vadra लखनऊ में Lakhimpur की खीरी जाकर वो पंचायत अध्यक्ष चुनाव में जिस महिला के साथ अभद्रता की गई थी उनसे मुलाकात करेंगी, कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगी। वहीं हमारे साथ इस खबर पर सहयोगी शहबाज खान जुड़ चुके हैं। शहबाज, क्या कुछ अपडेट मिल पा रही है?
जी बिल्कुल, बताना चाहूँगा कि priyanka gandhi का आज यूपी दौरे का दूसरा दिन है और आज अपने दूसरे दौरे पर ही वो लगातार पहले ही दिन से वो एक्टिव एक्टिव दिखाई दे रही हैं और आज उनका प्लान था Lakhimpur खीरी जाने का, जहां पर Lakhimpur खीरी वो इस टाइम पहुंच भी चुकी हैं। यहां पर वो सबसे पहले तो रेप पीड़िता जो बच्चियां हैं उनके परिजनों से वो मुलाकात करेंगी और उसके बाद वहां अनीता यादव जिस पंचायत चुनाव के दौरान जिस महिला से बदसलूकी की गई थी फिर उसके घर उससे जाकर उनसे उनसे मुलाकात करेंगी। तो ये पूरा जो सियासी घटनाक्रम है वो लगातार एक कांग्रेस जो है या priyanka gandhi जो महासचिव है कांग्रेस की, वो एक पूरे प्लान के तहत उत्तर प्रदेश में आई हैं, क्योंकि जिस तरह से कांग्रेस का जो जनाधार है यूपी में जो गिर रहा है लगातार, तो उसको ढूंढने में कहीं ना कहीं कांग्रेस जुटी हुई है और priyanka gandhi इस कोशिश में है कि कहीं ना कहीं कांग्रेस को एक बार फिर से उत्तर प्रदेश में जिंदा किया जाए, जिसका जिसका आप देख रहे हैं कि लगातार वो एक्शन मोड में दिखाई दे रही है।
बिल्कुल शहबाज खान, प्रयास तो हो रहा है खोया हुआ जनाधार ढूंढने का, साथ ही साथ जितिन प्रसाद को उन्हीं के गढ़ में लड़का ललकारने भी गई है priyanka gandhi, जिस तरह से जितिन प्रसाद अब भाजपा से जुड़ गए हैं।
जी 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 बिल्कुल, ये भी एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा एजेंडा साध रही हैं priyanka gandhi, क्योंकि जिस तरह से अभी हाल ही में देखा गया था कि एक बहुत बड़ा ब्राह्मण चेहरा कांग्रेस से खो गया था।
जी
कांग्रेस वैसे भी इस टाइम उत्तर प्रदेश में काफी कमजोर दिखाई दे रही है और कहीं ना कहीं दो हज़ार बाईस के चुनाव से पहले जितिन प्रसाद का जाना कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए एक बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी कर सकता है, क्योंकि जिस तरह से जितिन प्रसाद जो थे वो काफी उनकी जो पीढ़ियां हैं वो कांग्रेस की सेवा सेवा करती चली आ रही थी, कांग्रेस से जुड़ी हुई थी और कहीं ना कहीं इस तरह से इतना बड़ा चेहरा कांग्रेस से हटना और ऐसे समय में हटना जब कांग्रेस अपनी आ, अपनी भूमि ढूंढ रही हो उत्तर प्रदेश में, और इस वक्त इस वक्त जाना तो कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए एक बहुत बड़ा नुकसान है। लेकिन priyanka gandhi है, priyanka gandhi अपने उन्होंने अपने कंधों पर कांग्रेस की जो है वो उत्तर प्रदेश की जिम्मेदारी पूरे अपने कंधों पर ली है और लगातार वन मैन आर्मी के तौर पर वो लगातार कांग्रेस की कांग्रेस की तरफ से काम कर रही हैं और एक बार फिर दो हज़ार सत्रह के तर्ज पर वो एक बार फिर दो हज़ार बाईस के चुनाव के लिए वो लड़ने के लिए अग्रसर दिखाई दे रही हैं। और इसी
बिल्कुल शहबाज, ये देखने को मिला ही है कि जब भी priyanka gandhi आती है तो कार्यकर्ताओं में अलग सा जोश वो भरकर जाती हैं, जो काफी लंबे समय तक काम आता है, लेकिन कहीं ना कहीं उनका आना बहुत महत्वपूर्ण भी हो जाता है, क्योंकि एक बड़ा चेहरा वो उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश में बड़े चेहरे के तौर पर वो लगातार मुखर होती रही हैं, चाहे योगी सरकार के खिलाफ, और आज भी उन्होंने वही मुद्दे चुने हैं महिला सशक्तिकरण के, जिसको लेकर दम भरती है योगी सरकार, और उसी मुद्दे पर आज वो एक बार फिर लखीमपुर खीरी जा रही है और महिला के साथ जिस तरह से अभद्रता की गई थी उस पर ही वो ललकारेंगी।
जी बिल्कुल, जिस तरह से बताना चाहूँगा कि अभी हाल ही में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में जब अपना संबोधन दिया था तो मौजूदा मुख्यमंत्री जो बीजेपी के सीएम योगी आदित्यनाथ हैं, जो काफ़ी नाराजगी की जो बातें मीडिया में चल रही थी, कहीं ना कहीं उसको भी पीएम मोदी ने साधने की कोशिश की थी। प्रधानमंत्री ने जब योगी की सीएम योगी की जब तारीफ करी तो पिछले कई दिनों से जो बातचीत चल रही थी कि क्या सीएम योगी और पीएम मोदी में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा, तो कहीं ना कहीं उस पर भी एक क्लेरिफिकेशन दिया था पीएम मोदी ने अपनी तरफ से। और उसके दूसरी दूसरी तौर पर आपको ये भी बताना चाहूंगा कि जिन मुद्दों को लेकर कांग्रेस हमेशा बीजेपी पर अग्रसर दिखाई देती रही, वो सबसे पहले महिला महिला सुरक्षा को लेकर एक बहुत बड़ा मुद्दा है जिसको कांग्रेस लगातार घेरती है।
जी
और जब भी इस तरह की कोई घटना होती है तो पूरी रूप से, चाहे वो हाथरस में जो कांड हुआ हो, चाहे वो जिस तरीके से कांड हुआ हो, तो हर एक रेप कांड में कांग्रेस जो है वो खुलकर सामने आती है।
बिल्कुल, priyanka gandhi ने एकदम महिलाओं के लिए हमेशा वो खड़ी दिखाई दी है और इस बार भी उन्होंने उसी तर्ज पर एक बार फिर लखीमपुर खीरी खीरी पहुंचकर वो रेप पीड़ित बच्चियों के परिजनों से मुलाकात करने वाली हैं और साथ ही साथ जिस महिला के साथ अभद्रता की गई थी पंचायत अध्यक्ष चुनाव में, उनसे भी मुलाकात करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया शहबाज हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो खोया हुआ जनाधार ढूंढने का प्रयास किया जा रहा है उत्तर प्रदेश में और इसी खोए हुए जनाधार को ढूंढने के लिए priyanka gandhi यूपी के दौरे पर आ गई हैं। तो यूपी में जनाधार ढूंढने की कोशिश priyanka gandhi के द्वारा की जा रही है और उसी जनाधार को ढूंढने के लिए उन्होंने नींव पकड़ी है कानून व्यवस्था बदहाल की और महिलाओं के सशक्तिकरण की, जिसको लेकर लखीमपुर दौरे पर पहुंची पहुंची है वो और वहां पर महिला से मुलाकात करेंगी। साथ ही साथ जितिन प्रसाद के गढ़ से वो उसे उन्हें ललकारेंगी भी।